हेलो स्टूडेंट्स, आइए स्टार्ट करें कंप्यूटर आर्किटेक्चर। ऐसा है कि कंप्यूटर सिस्टम जो है वो एक से ज़्यादा कंपोनेंट्स को जोड़कर बनाया जाता है और हर एक कंपोनेंट्स जो हैं वो एक दूसरे से इंटरेक्ट करते हैं अपने टास्क को पूरा करने के लिए। तो इस तरह से हर एक कंपोनेंट्स के बीच में आपस में Relationships होते हैं। तो कंप्यूटर आर्किटेक्चर हमें ये बताता है कि कंप्यूटर कंपोनेंट्स की स्ट्रक्चर क्या है और उनके आपस के Relationships क्या हैं। तो कंप्यूटर आर्किटेक्चर क्या है? कंप्यूटर आर्किटेक्चर हमें वो तरीके भी बताता है जिन तरीकों से कंप्यूटर सिस्टम के कंपोनेंट्स को कनेक्ट किया जा सकता है, ऑर्गेनाइज किया जा सकता है और इंटीग्रेट किया जा सकता है। तो इनमें रूल्स के सेट्स भी होते हैं जिन रूल के साथ हम सॉफ्टवेयर कंपोनेंट्स और हार्डवेयर कंपोनेंट्स को कनेक्ट कर सकते हैं। इस तरह से जो हमारे ये हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर कंपोनेंट्स है कंप्यूटर सिस्टम के, वो एक दूसरे से इंटरेक्ट कर सकते हैं। इस तरह से वो अपने टास्क को पूरा करेंगे। तो यहाँ पे स्टॉप करते हुए मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Till then have a nice time and please subscribe our channel. Thank you.